नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Sahitya Srijan पर। तो आज हम MA HINDI विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय के ENTRANCE EXAM 2016 का QUESTION PAPER सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, रीति काव्य की भूमिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर होगा डी डॉक्टर नगेंद्र। प्रश्न संख्या दो, दो इनमें से कौन भारतेंदु मंडल के लेखक नहीं है? तो इसका उत्तर होगा, इसका भी होगा डी प्रेमचंद। शिव शंभू के चिट्ठे किसकी गद्य रचना है? तो इसमें शिव शंभू के चिट्ठे के लेखक का नाम हमें बताना है। तो इसका उत्तर होगा बी बाल मुकुंद गुप्त। महावीर प्रसाद द्विवेदी किस पत्रिका से संबंध थे? तो ए कवि वचन सुधा, B Hindi Pradeep, C Saraswati, D Madhuri. तो इसका उत्तर होगा सी सरस्वती। अंधेर नगरी नाटक के रचयिता कौन है? तो इसका उत्तर होगा डी भारतेंदु हरिश्चंद्र, और यह 1881 में इसकी रचना हुई थी और यह एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रानी केतकी की कहानी के रचनाकार है A Lala Bhagwan Deen, B Inshaallah Khan, C Kishori Goswami, D Ramchandra Shukla. तो इसका उत्तर होगा बी इंशाअल्लाह खां। मैथिली शरण गुप्त किस युग के रचनाकार है? ए भारतेंदु युग, बी द्विवेदी युग, सी छायावाद, डी प्रगतिवाद। तो इसका उत्तर होगा बी द्विवेदी युग। जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है। तो इसका उत्तर होगा सी उद्धव शतक। दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला, पंक्ति किस महाकाव्य की है? ए Priya Pravash, B Saket, C Kamayani, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा ए प्रिय प्रवास। किस कवि को एक भारतीय आत्मा उपमा उपनाम से जाना जाता है? A Ram Naresh Naresh Tripathi, B Makhanlal Chaturvedi, C Badrinath Bhatt, D Ramcharit Upadhyay. तो इसका उत्तर होगा बी माखनलाल चतुर्वेदी।
झांसी की रानी शीर्षक कविता किसकी है? तो ये आप सभी को पता होगा, डी सुभद्रा कुमारी चौहान की है। अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त किया था? ए रेखता, बी हिंदवी, सी हिंदुस्तानी, डी संस्कृत। तो इसका उत्तर होगा बी हिंदवी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी गद्य के प्रारंभिक चार उन्नायकों में किसे स्थान नहीं दिया? A Shrilal Shukla, B Lallulal, D Sadal Mishra, D Insha Allah Khan. तो इसका उत्तर होगा ए श्रीलाल शुक्ल। हल्दी घाटी नामक महाकाव्य के रचयिता है। तो इसका आंसर होगा श्याम नारायण पांडे। सूरदास ने भ्रमर गीत में ए निर्गुण बृहत का उपहास किया, बी निर्गुण बृहत में आस्था प्रकट की, सी कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किया, डी यशोदा के वात्सल्य का अनूठा वर्णन किया है। तो इसका उत्तर होगा ए निर्गुण बृहत का उपहास किया। मोहन राकेश के निम्नलिखित नाटकों में से किस नाटक में कालिदास और मल्लिका के प्रेम का वर्णन है? ए लहरों का राजहंस, बी आधे अधूरे, सी आषाढ़ का एक दिन, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप इन ध्यान रखिए जो जिनमें दिया होता है ज़्यादातर उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ये आंसर नहीं होगा। इसका आंसर होगा आषाढ़ का एक दिन। बाकी आप इन ये तीनों भी उनके रचना के तौर पे याद कर सकते हैं, ये आ सकता है पेपर में। अवला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी, पंक्ति किस कवि की है? राम नरेश त्रिपाठी, मैथिली शरण गुप्त, बद्रीनाथ भट्ट, सत्यनारायण कवि रत्न। तो इसका उत्तर होगा बी मैथिली शरण गुप्त। राम की शक्ति पूजा किसकी रचना है? तो इसका उत्तर होगा ए निर्मल निराला। काव्य की आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति है किसने कहा है? A Jaishankar Prasad, B Suryakant Tripathi Nirala, C Sumitra Nandan Pant, D Mahadevi Verma. तो इसका उत्तर होगा ए जयशंकर प्रसाद। आधुनिक मीरा के नाम से किसे जाना जाता है? रामेश्वरी चकोरी, महादेवी वर्मा, सुभद्रा कुमारी चौहान, उषा प्रियंवदा। तो इसका उत्तर होगा बी महादेवी वर्मा। मधुशाला के रचनाकार है। तो इसका उत्तर होगा डी हरिवंश राय बच्चन।
मैं नीर भरी दुख दुख की बदली किसकी पंक्ति है? A Pant, B Prasad, C Mahadevi Verma, D Nirala. तो इसका उत्तर होगा सी महादेवी वर्मा। प्रश्न संख्या तेईस देखते हैं। तार सप्तक का संपादन किसने किया? रामविलास शर्मा, धर्मवीर भारती, नेमीचंद जैन, अज्ञेय। तो इसका उत्तर होगा डी अज्ञेय। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई 1932, 1934, 1936, 1934। तो इसका उत्तर होगा सी 1936 में। गीत फरोश नामक कविता के रचनाकार है भवानी प्रसाद मिश्र, शमशेर बहादुर सिंह, केदारनाथ अग्रवाल, नरेश मेहता। तो इसका उत्तर होगा ए भवानी प्रसाद मिश्र। कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास। पंक्तियाँ किस कवि की है? तो इसका उत्तर होगा सी नागार्जुन। और यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो इसको याद कर लीजिएगा। रामधारी सिंह दिनकर कृत रश्मि रथी का क्या कथा कथानक नायक है? कृष्ण, युधिष्ठिर, कर्ण, अर्जुन। तो इसका उत्तर होगा सी कर्ण। प्रगतिवाद के मूल में है अस्तित्ववादी विचारधारा, मार्क्सवादी विचारधारा, इतिवृत्तात्मकता, इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा बी मार्क्सवादी विचारधारा। Hindi गजल के क्षेत्र में किसे विशेष ख्याति प्राप्त है? धूमिल, दुष्यंत कुमार, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, श्रीकांत वर्मा। तो इसका उत्तर होगा बी दुष्यंत कुमार। द्विवेदी युग का नामकरण किस लेखक के नाम पर किया गया है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, पंडित शांति प्रिय, पंडित मनन द्विवेदी, आचार्य हजारी महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो इसका उत्तर होगा डी आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। चंद्रगुप्त नाटक के रचनाकार है। तो इसका आंसर होगा ए जयशंकर प्रसाद। अंधा युग किसकी रचना है? रामकुमार वर्मा, सेठ गोविंद दास, गिरिजा कुमार माथुर, धर्मवीर भारती। तो इसका उत्तर होगा धर्मवीर भारती। इंदुमती कहानी के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर होगा सी किशोरी लाल गोस्वामी। घीसू और माधव प्रेमचंद की किस कहानी के पात्र है? तो ये आप सभी को पता होगा, ये इसका आंसर होगा बी कफन।
उसने कहा कहा था, कहानी के लेखक है। सुदर्शन शिव प्रसाद सिंह, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, महीप सिंह। तो इसका उत्तर होगा सी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। चीफ की दावत कहानी किसकी है? तो निर्मल वर्मा, भीष्म साहनी, राजेंद्र यादव, कमलेश्वर। तो इसका उत्तर होगा बी, भीष्म साहनी। महाभोज किसका उपन्यास है? तो इसका आंसर होगा डी, मनु भंडारी। इनमें से कौन सा पात्र गोदान उपन्यास का नहीं है? होरी, सोफिया, झुनिया, गोबर। तो इसका आंसर होगा सोफिया। बाकी सब इसके पात्र हैं। कविता क्या है? निबंध के लेखक है। श्याम सुंदर दास, महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, नामवर सिंह। तो इसका उत्तर होगा सी, रामचंद्र शुक्ल। अशोक के फूल नामक निबंध किसका है? कुबेरनाथ राय, महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा, विद्यानिवास मिश्र। तो इसका उत्तर होगा बी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। निराला की साहित्य साधना के लेखक है। A Ramvilas Sharma, B Ramratan Bhatnagar, C Nanddulare Vajpayee, D Prem Shankar. तो इसका उत्तर होगा ए रामविलास शर्मा। क्या भूलूं क्या याद करूं आत्मकथा के लेखक है। तो इसका उत्तर होगा सी हरिवंश राय बच्चन। घुमक्कड़ शास्त्र किसका यात्रा वृत्त है? तो इसका उत्तर होगा ए राहुल सांकृत्यायन। शेखर एक जीवनी के लेखक है। राम वृक्ष बेनीपुरी, अज्ञेय, जैनेन्द्र कुमार, महादेवी वर्मा। तो इसका उत्तर होगा बी अज्ञेय। पथ के साथी संस्मरण के लेखक है। श्री राम शर्मा, जैनेन्द्र कुमार, महादेवी वर्मा, विष्णु प्रभाकर। तो इसका उत्तर होगा सी महादेवी वर्मा। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र है। बंगाल गजट, प्रजाहितैषी, उदंत मार्तंड, बंगदूत। तो इसका उत्तर होगा सी उदंत मार्तंड। और ये ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इनमें से किस पत्रिका का संपादन किया है? कवि वचन सुधा, हिंदी प्रदीप, ब्राह्मण, माधुरी। तो इसका उत्तर होगा ए कवि वचन सुधा। राजेंद्र यादव किस पत्रिका से संबंध थे? वीणा, सुधा, सम्मेलन पत्रिका, हंस। तो इसका उत्तर होगा डी हंस। जूठन किसकी रचना है? ये जूठन ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा है।
इनमें से किसका संबंध राष्ट्रीय सांस्कृतिक कविता धारा से है? आज्ञेय, महादेवी वर्मा, मैथिली शरण गुप्त, राम, रामेश्वर शुक्ल अंचल। तो इसका उत्तर होगा सी, मैथिली शरण गुप्त। कबीर वाणी के डिक्टेटर थे, किसने कहा है? तो इसका उत्तर होगा बी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। और thank you for watching.
Watch नहीं।